अगला है 1914 की घटना, बड़ा अजीब घटना है ये ये नाम भी बड़ा अजीब लगेगा आपको, पहली बार सुन रहे होंगे तो। कामागाटामारू, kamagatamaru Prakran, ये घटना का नाम है। ये घटना हुई 1914 में। ये कामागाटामारू अजीब सा नाम है चूंकि ये जापानी नाम है। जापानी जहाज का नाम था कामागाटामारू। वो जापानी जहाज भारत के ही गुरुदत्त सिंह ने भाड़े पर लिया, जहाज को भाड़ा पर लिया। जहाज था जापानी, जहाज का नाम क्या था? कामागाटामारू। और वो उसमें लगभग तीन सौ छिहत्तर लोग, तीन सौ छिहत्तर लोग उस जहाज पर चढ़े और वो जहाज रवाना हो गई कनाडा के लिए। प्लान क्या था कि ये सब लोग कनाडा जाते, कनाडा में ये लोग ट्रेनिंग लेते और ट्रेनिंग लेके तब भारत वापस आते और अंग्रेजों से लड़ते। घटना है 1914 की, ध्यान से समझिएगा। जैसे ही ये जहाज यहां से चला और कनाडा पहुंचने वाला था तो जहाज के जाने में समय लगता है, बीच में शुरू हो गया प्रथम विश्व युद्ध। और आप अगर नाइन्थ में थोड़ा सा भी history पढ़े होंगे तो पता होगा कि नाइन्थ, नाइन्थ की history में प्रथम विश्व युद्ध में सब देश लड़ रहा था, कनाडा कहीं नहीं था। अब ये जहाज कनाडा के बंदरगाह पे खड़ी होने वाली थी कि कनाडा के सरकार ने मना किया। कनाडा के सरकार ने इसलिए मना किया क्योंकि ये जो जहाज थे इसके बारे में इंग्लैंड को पता था कि ये जहाज ट्रेनिंग लेने के लिए जा रहा है और हमारे खिलाफ लड़ेगा। अगर कनाडा सरकार इसको उतरने देती तो इंग्लैंड कनाडा को अपना दुश्मन समझता और कनाडा भी प्रथम विश्व युद्ध में शामिल माना जाता। कनाडा सरकार ने डर के मारे इस जहाज को अपने बंदरगाह पर उतरने से मना कर दिया, कहा कि इस जहाज को हम अपने बंदरगाह पर नहीं लगने देंगे। इन्होंने इंतजार किया खड़ा होकर कि कभी कनाडा के सरकार का मन बदल जाए और हमें कहे आ जाइए। अंततोगत्वा जब लग गया कि कनाडा की सरकार कुछ नहीं सुनेगी तब ये लोग वापस आए। और जब ये जहाज वापस आ रहा था तो तीन सौ छिहत्तर लोगों के साथ ये कलकत्ता पहुंचा और कलकत्ता के बजबज बंदरगाह पर जहाज को लगाया गया, जहां पहले से इंतजार कर रहे थे अंग्रेज सैनिक। ये लोग जब आए, अंग्रेज सैनिक ने इस पर धावा बोला और दोनों में झड़प हुई। बहुत सारे लोग मारे गए, बहुत सारे कूद कर भाग गए, बहुत लोग गिरफ्तार हुए। इन तीन सौ छिहत्तर लोगों में छत बिछत हो गए, या तो कुछ लोग मारे गए, नहीं तो कूद कर भाग गए और नहीं तो वो पकड़ कर जेल में बंद कर दिए गए। इस घटना का नाम है kamagatamaru Prakran, जिसमें यह कामागाटू जापानी जहाज का नाम है, जिसे भाड़े पर लिया था गुरुदत्त सिंह ने। जा कहां रहे थे तो कनाडा, याद रहेगा।